Students, welcome back in ED tutorial. I am Madhumita Debdhara. Our today's topic is how to draw double riveted lap joint zigzag type. Okay? आज का जो हमारा टॉपिक है वो है कि डबल Riveted जो लेप जोड़ है उसका जो अगर zig-zag टाइप में है तो zig-zag टाइप में हम उसे कैसे ड्रॉ करेंगे, ठीक है। दो व्यू मैं दिखाऊंगी, एक टॉप व्यू और एक सेक्शनल व्यू। इसके लिए देखो मैंने यहाँ पे क्वेश्चन लिख रखा है, Draw the top view and sectional view of a double riveted lap joint while riveting is done by zigzag type and dia of rivet is 18 millimeter. Double riveted lap जोड़ का टॉप व्यू तथा सेक्शनल व्यू बनाइए जबकि रिवेटिंग zig-zag टाइप से की गई है और Rivet का जो व्यास है वो है 18 मिलीमीटर। 18 मिलीमीटर अगर Rivet का व्यास है तो 18 मिलीमीटर व्यास से कैसे हम आ, प्लेट की थिकनेस निकालते हैं वो मैं प्रीवियस वीडियो में आपको दिखा दी थी, है ना। आज जो हमारा टॉपिक है उसका देखो मैंने आपको थ्री डी व्यू शो करा रही हूँ। देखिए ये है double riveted lap joint zigzag type. Double riveted चराब जोड़ zig-zag टाइप में हमारा जो है देखिए देखने में कैसा है, zig-zag इन द सेंस ये यहाँ से ये ये देखो इसके अगर डायगोनल से इसके डायगोनल तक अगर हमने एक लाइन खींच दिया तो ऐसा आएगा। फिर इसके जो पॉइंट है और इसके जो सेंटर पॉइंट है अगर लाइन खींचूं मैं तो फिर देखो ये आया। अगर इसके सेंटर लाइन से इसके सेंटर लाइन तक मैंने एक लाइन खींच दी तो फिर देखो ये लाइन आया ये, तो that is the zigzag type. ये ऐसे चलता है, ठीक है, तभी इसे क्या कहा जाता है कि zig-zag टाइप। अब देखिए यहाँ पे ये जो प्लेट है हमारा, ये एक प्लेट है, ये एक प्लेट है। लैप जोड़ में क्या होता है, एक प्लेट के ऊपर दूसरा प्लेट आता है, ठीक ना। तो ये प्लेट हम जब काट रहे हैं, यहाँ से काटने के बाद आप एक बार यहाँ पे अच्छे से ध्यान दीजिए। और जॉइंट के लिए क्या होता, हमने कोई सा भी एक तरफ से काट रहे तो फिर दोनों तरफ की जो भी Rivet है वो हमें पूरा दिखाई देता था। लेकिन इसमें देखिए एक Rivet तो ये है, यहाँ से आपने काट दिया, ये, ये Rivet यहाँ पे है, लेकिन ये जो Rivet है इसका व्यू देखो हमें टोटल दिखाई नहीं दिया, दिया नहीं ना। ये देखो यहाँ पे प्लेट आ गया है ना। तो फिर इस वाले ड्राइंग के लिए एक Rivet तो हम देखो हमारा जो फ्रंट व्यू था, एक व्यू तो हम पूरा जैसे देखते थे वैसे ही देखेंगे, लेकिन और एक जो Rivet है वो हम देखेंगे, ये देखो यहाँ पे डॉटेड लाइन में शो कर रखा है, मतलब ये देखेंगे हम डॉटेड लाइन में। गॉट it? तो आओ देखो मैं कैसे ड्राइंग करके आपको दिखाती हूँ। ये इसका फ्रंट व्यू है, ये इसका टॉप व्यू है, ठीक है स्टूडेंट्स। देखिए हम कैसे इसे ड्रॉ करते हैं। एट फर्स्ट ड्राइंग करने के लिए हमारा जो प्लेट का जो थिकनेस ऑफ प्लेट कितना हो जाएगा, थिकनेस ऑफ प्लेट हो जाएगा हमारा, मैं पहले कोई सा भी एक लाइन ले रही हूँ, ठीक है। अब thickness of plate is equal to यहाँ पे 9 मिलीमीटर, एम आई राइट? देखिए हमारा दो है इसलिए मैंने पॉइंट नाइन के डिस्टेंस से देखिए ये हमारा प्लेट का जो थिकनेस था वो हमने ड्रॉ कर लिया। अब जो मैंने आपको सिखाई थी बैक पिच के लिए कि देखिए कल जो प्रीवियस वीडियो मैंने कल बनाई थी उसमें भी मैंने बताई थी प्रीवियस लेक्चर्स में कि चेन टाइप के लिए अगर ये जो डिस्टेंस है एक Rivet के सेंटर पॉइंट से दूसरे Rivet के सेंटर पॉइंट की जो डिस्टेंस है वो हो जाता है two into two D plus six, और zig-zag टाइप के लिए हो जाएगा टू इंटू डी यानी कि टू डी, ठीक है। तो फिर यहाँ पे हमारा डिस्टेंस कितना हो जाएगा, that is the two D, ठीक है। टू डी डिस्टेंस के लिए हम क्या करेंगे, पहले एक तो टू इंटू डी, यहाँ पे डी कितना है, यहाँ पे डी है एटीन मिलीमीटर हमारा, तो टू इंटू डी करेंगे हम तो कितना हो जाएगा, ऑब्वियसली हमारा हो जाएगा two D is equal to eighteen into D यानी कि thirty six millimetre, am I right. फिर कोई सा भी एक पॉइंट आप पहले ले लीजिए, सोचिए मैंने यहाँ पे एक सेंटर पॉइंट यहाँ पे लिया, सेंटर पॉइंट को चेन डॉट से ड्राइंग करते हैं वो आप जानते हो। देखिए मैंने कर दिया यहाँ पे, सारे में मैं डॉट लगा रही हूँ। इस वाले सेंटर पॉइंट से दूसरी वाले जो सेंटर पॉइंट है हमारा Rivet का वो कितना हो जाएगा, थर्टी सिक्स, ये देखिए थर्टी फाइव थर्टी सिक्स, यहाँ आया लाइन।
देखिए, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप क्या है हमारा, आप जानते हो ये जो एंड पॉइंट होता है, एंड पॉइंट से सेंटर पॉइंट का डिस्टेंस जो है that is our 1.5 into D. तो 1.5 into D is equal to कितना हो जाता है, ये देखिए 1.5 into D is equal to कितना हो जाएगा, 1.5 इंटू 18 यानी कि 27 मिलीमीटर। तो 27 मिलीमीटर इधर से 27 मिलीमीटर मैं ले लेती हूँ, गॉट it. फिर इस वाले पॉइंट से भी seventy five, uh, 27 millimetre, got it. The next step is, मैं हल्के हाथ से अभी इसलिए कर रही हूँ क्योंकि आपको पता है कुछ लाइन यहाँ पे टैपस लाइन होता है, है ना। इस लाइन तो कितने भी जा सकता है इधर के टाइप पे, तो यहाँ पे आप कट लगा दीजिए, ठीक है। इस वाले लाइन को भी आप यहाँ से कट लगा दीजिए क्योंकि इसके बाद की हमें ज़रूरत नहीं है, ठीक है। यहाँ तक देखिए किसी का कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो नेक्स्ट क्या करेंगे हम, आपको पता है इस वाले लाइन पे थोड़ा टैपर बनता है, है ना। तो फिर पॉइंट टू आप अंदर ले लीजिए। पॉइंट टू अंदर लेने के बाद आप क्या करेंगे, इस लाइन को सीधा ऐसे जोड़ते हैं क्योंकि टेन मिलीमीटर के जो, अ, टेन के जो हमारा डिस्टेंस है वो हो जाता है, है ना। ये देखिए यहाँ पे भी पॉइंट टू लेने के बाद ऐसा आया लाइन, देखिए ये हो गया हमारा टोटल ड्राइंग प्लेट का टोटल मैंने व्यू कंप्लीट किया। अब बस मैं Rivet बनाऊंगी, है ना। इसे देखिए मैंने डार्क लाइन अब शो करा दिया। Next is rivet. Rivet का देखो यहाँ पे जो डाया है 18 है, तो फिर पॉइंट नाइन इधर ले लेंगे, पॉइंट नाइन इधर ले लेंगे, पॉइंट नाइन इधर और पॉइंट नाइन इधर, ठीक है। सेम एज चारों तरफ से मैं ले लेती हूँ।
ये देखिए मैंने Rivet यहाँ पे ड्रॉ कर दिया, लेकिन ये Rivet का जो बीच का लाइन है ये नहीं रहने की। देखिए दो Rivet यहाँ पे ड्राइंग मैंने कर दिया, एक तो आया हमारा जैसे लाइंस आता है वैसे, और एक आया देखिए डॉटेड लाइन में, जैसे मैंने आपको अभी दिखाई थी। क्यों? क्योंकि जहाँ से हम कट रहा है, ये देखो, ये अगर हम यहाँ से कट लगाए तो इस वाले Rivet को हम पूरा दिखा दिख रहा है, तो इसी वजह से ये पूरा जैसे ड्रॉ करते हैं वैसा ही होगा, फार्म लाइंस जैसे दिखाई देते हैं हमें वैसे ही होगा। लेकिन ये जो Rivet है ये अंदर है, लेकिन ये है तो, तो Rivet का जो हेड पोर्शन है दोनों तरफ का वो दिखेगा, लेकिन जो बीच का पोर्शन है ये क्या डॉटेड लाइन में शो होगा। तो देखिए मैंने डॉटेड लाइन में ही शो कराई, ठीक है। The next क्या है, अब Rivet का हेड बनाने के लिए हम क्या जानते हैं, इसका जो हेड का जो लेंथ है वो कितना हो जाता है, two zero point seven into D. तो zero point seven into D करो तो कितना हो जाएगा, ट्वेल्व पॉइंट सिक्स मिलीमीटर। तो ट्वेल्व पॉइंट सिक्स मिलीमीटर के मतलब वन पॉइंट टू सिक्स ले लेती हूँ मैं। देखिए चारों तरफ से मैं वन पॉइंट टू सिक्स ले रही हूँ। देखिए वन पॉइंट टू सिक्स का जो लाइन है हमारा, ये वन टू थ्री फोर चार पॉइंट आ गया। अब हम क्या करेंगे, इधर से फिर यहाँ की जो डिस्टेंस है वो कितना हो जाता है आप लोग जानते हो, ये जाता है Rivet का जो है one point six into D, one point six into D करो तो फिर कितना आ जाता है twenty eight point eight, twenty eight point eight मतलब अगर सेंटर पॉइंट से क्या हो जाता है fourteen four point, fourteen point four इधर, फोर्टीन पॉइंट फोर उधर, तो ये गया हमारा फोर्टीन पॉइंट फोर इधर लिया मैंने और फोर्टीन पॉइंट फोर इधर। नेक्स्ट हम क्या करेंगे, यहाँ से यहाँ देखिए मैंने माप ले लिया, यहाँ से यहाँ माप लेने के बाद यहाँ लगा के यहाँ पे मैंने काट दिया, फिर इस पॉइंट से मैं बना देती हूँ। देखिए बन गया हमारा Rivet का हेड। सिमिलर प्रोसेस पे हम एक दो तीन चार, चार Rivet हम बना लेंगे।
देखिए स्टूडेंट्स हमारा Rivet हेड बन गया। तो फिर देखिए ये हो गया हमारा कंप्लीट टॉप व्यू। अब मैं इसे क्या करूँगी, बस इसे हैचिंग लाइन कर दूँगी। इस वाले जो Rivet है उसके लिए तो देखो हैचिंग लाइन जैसे हम बनाते हैं इसे छोड़ के बनाएँगे, लेकिन इस वाले Rivet के लिए क्या हो जाएगा, हैचिंग लाइन पूरा पूरा जाएगा, क्योंकि देखो यहाँ से हम देख रहे हैं तो फिर इसमें आप देखिए इधर तो हमें दिख रहा है, लेकिन इधर वाला Rivet हमें दिख नहीं रहा है, तो फिर हमारा क्या हो जाएगा, हैचिंग लाइन में ये कवर हो जाएगा। ठीक है, तो फिर मैं देखिए हैचिंग लाइन बना देती हूँ। देखिए स्टूडेंट्स मैंने यहाँ पे हैचिंग लाइन करने के बाद, मतलब सेक्शन लाइन दिखाने के बाद डायमेंशनिंग भी करके दिखा दिया। ये कितना है हमारा पीबी है, पीबी कितना है टू डी, ये यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस 1.5 इंटू डी हो जाता है, ये भी 1.5 डी है, ये टी है यानी कि थिकनेस ऑफ प्लेट। ठीक है, द नेक्स्ट स्टेप is, अब मैं आपको इसका, ये हमारा पूरा टोटल फ्रंट व्यू कंप्लीट है। ठीक है, अब मैं आप इसका मैं टॉप व्यू बना के आपको दिखाऊँगी। ठीक है, टॉप व्यू बनाने के लिए हम क्या करेंगे, एट फर्स्ट सारे प्रोजेक्शन लाइन ड्रॉ कर लेंगे। जितने सारे लाइंस है सबसे देखो मैं प्रोजेक्शन लाइन ले रही हूँ। ठीक है, यहाँ से भी देखिए मैं सारे में प्रोजेक्शन लाइन ले रही हूँ। ठीक है, नेक्स्ट क्या है, जो प्लेट जहाँ पे है उसी प्लेट के हिसाब से कर दो। ये देखो ये प्लेट यहाँ से स्टार्ट होके यहाँ तक की है, तो इसे हम, ये मैं कट पोर्शन इसलिए दिखाती हूँ क्योंकि क्या है, ये हमारा कट आउट पोर्शन है, है ना। देखो क्योंकि इसका कोई माप नहीं है हमारे पास, ये कितना भी हो सकता है। देखो इस इधर पे मैंने कट लगा दिया, कट लगाने के मतलब ये इधर तो कितना भी हो सकता है, इसका कोई एग्जैक्ट माप नहीं है, इसलिए मैं यहाँ पे यहाँ पे सब में ऐसे कट लाइन दिखाती हूँ आप लोगों को, है ना। फिर इसे जो डॉटेड लाइन है ये डॉटेड लाइन जाएगा, लेकिन इसके पहले मैं इस वाले को भी कर देती हूँ। ये हमारा फर्स्ट प्लेट है, ये सेकंड प्लेट है, इस वाले प्लेट को भी मैं देखो, ठीक है। फिर ठीक है, नेक्स्ट इस वाले लाइन आएगा क्योंकि ये ऊपर का प्लेट है तो फिर हमारा जो एज है वो हमें दिखेगा पूरा। तो देखिए मैं एज को डार्क लाइन कर दिया, ठीक है, जैसे लाइन करते हैं। The next step is, देखिए मैंने यहाँ पे प्लेट ड्राइंग करके दिखा दिया आपको, ठीक है। The next step is हम क्या करेंगे, ये जो हमारा बड़ा वाला सर्कल्स है, देखिए मैंने माप ले लिया, यहाँ से कोई सा भी एक पॉइंट से मैं ये बड़ा वाला जो हमारा Rivet का जो हेड है वो मैंने ड्रॉ कर लिया, ठीक है। आपको मैंने सिखाई थी एक सेंटर से दूसरे सेंटर्स के जो डिस्टेंस है वो कितना होता है, वो हमेशा हमारा है P is equal to three into D. तो फिर कितना हो जाएगा, एक प्लेट से दूसरे प्लेट के बीच में जो डिस्टेंस है वो हमारा ऑब्वियसली हो जाएगा 54, ठीक है। तो यहाँ से 54 लेने के बाद आप ड्रॉ कर लेना, ठीक है। आप दो Rivet रख सकते हो, तीन Rivet रख सकते हो, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है आप कितने Rivet रखेंगे, ठीक है। देखिए इस वाले रो पे मैंने तीन तीन Rivet ड्रॉ कर लिया, ठीक है। तो इसका जो बीच का जो डिस्टेंस है ये कितना हो जाएगा, obviously P is equal to three into D, यानी कि fifty four, five point four millimetre. अब देखिए अब हमें क्या करना है, ये जो एक सेंटर से दूसरे सेंटर्स की जो डिस्टेंस है इसका जो हाफ है यानी कि 1.5 point five into D twenty seven, twenty seven point हम ले लेंगे यहाँ पे, ठीक है। ये जो दो डिस्टेंस है इसका जो मिड पॉइंट है, इस मिड पॉइंट को हम इस वाले लाइन पे ले लेंगे। ये देखिए ले लिया। अब इस वाले लाइन पे आप सेम जो हमारा देखिए Rivet का जो हेड है सेम लेके ड्रॉ करेंगे आप सर्कल्स। यही डिफरेंस है आपका जो Double Riveted lap joint मैंने जो आपको सिखाई थी, ठीक है। Double Riveted lap joint हमारा जो था, ये देखिए ये प्रीवियस लेक्चर्स में मैंने आपको सिखाई थी Double Riveted lap joint, ये चेन टाइप में था। चेन टाइप में क्या करते थे हम, पास पास में ड्रॉ करते थे, और हमारे zig-zag टाइप में क्या हो जाएगा, ये जो दो सेंटर है, दो सेंटर के बीच के पॉइंट लेना, मिड पॉइंट लेना, उस मिड पॉइंट से आप इधर वाले एक्सिस पे पॉइंट उठा लेना और उसी पॉइंट में आप Rivet बनाते रहना, ठीक है। ये भी देखिए इसका भी डिस्टेंस मैंने 54 यानी कि 5.4 ली थी। 5.4 का जो हाफ है वो कितना है, 27। ये देखिए 27 का पॉइंट लेके ये वाला पॉइंट मैंने इधर वाले एक्सिस पे ले लिया और लेने के बाद मैंने यहाँ पे भी एक सर्कल्स ड्रॉ कर दिया। ये Rivet का जो हेड था बड़ा वाला सर्कल्स बन गया। अब हम क्या करेंगे, हमारा जो अंदर का जो छोटा वाला सर्कल्स है वो हम सब में डॉट लाइन में बना देंगे।
देखिए हमारा यहाँ पे रिवेटिंग कंप्लीट है, ठीक है। फिर हम क्या करेंगे, इसका जो मिड पॉइंट है सारे की मिड पॉइंट में चेन डॉट में आप मिड पॉइंट ड्रॉ कर लो, ठीक है, क्योंकि आपको पता है मिड पॉइंट दिखाना सब में सर्कल्स में ज़रूरी है बेटा। तो फिर आप ये देखिए हो गया, यहाँ पे भी ठीक है, सब में देखिए मैंने मिड पॉइंट ड्रॉ कर लिया। अब क्या है, एक सर्कल से दूसरे सर्कल्स की जो डिस्टेंस है वो है हमारा कितना है, P इक्वल टू है हमारा three, three D, sorry small नहीं लिखना, ये जो डिस्टेंस है ये कितना हो जाएगा, ये डिस्टेंस आप काउंट करना P बाय टू, यानी कि P बाई टू, ठीक है। मतलब ये अगर थ्री डी है तो फिर बाई टू करो तो फिर कितना हो जाएगा, one point five into D, P by two या तो one point five into D, कुछ भी लिखना, ठीक है। फिर वही चीज़ है कि इसमें से, इसमें से, अ, यहाँ से यहाँ तक डिस्टेंस भी हमारा थ्री डी है, फिर यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस भी हमारा थ्री डी है, ठीक है। देखिए हमारे यहाँ पे टॉप व्यू भी हमने कंप्लीट कर लिया, एम आई राइट। फिर अब हम क्या करेंगे, एक जो मैं प्रीवियस वीडियो में भी आपको दिखाती हूँ कि कोई सा भी एक हमें डॉटेड लाइन में कोई सा भी एक लाइन हमें दिखाना है कि हमने कहाँ से इसे कट आउट किया। देखिए यहाँ एक्स लिख दीजिए और ये लिख दीजिए आप एक्स डैश, ठीक है। All dimension are in M M, नीचे नोट लिखना कभी भूलना मत, all dimension are in M M, ठीक है। Okay students, thanks for watching my video. फिर मिलते हैं अगला ड्राइंग लेके। Okay, thank you.